लिखे हुए डन देन हमारा आता है एक्सटर्नल कंफर्मेशन खत भेजने वाली एक्टिविटी एक्सटर्नल कंफर्मेशन आप कई जगह करते हैं। कोई सी दस जगह क्या हो सकती हैं जहाँ हम खत भेजें? Debtors creditors banks employees lawyers share holders कभी कभी third parties
Share holders
Related party.
related party suppliers
Sir कोई ऑफशोर ऑफिस हो ओवरसीज ऑफिस
कोई ओवरसीज ऑफिस कोई और branch office
contractor
registrar
contractor registrar market में किसी से रेट लेना हो एसईसीपी से कुछ पूछना हो सीडीसी से कुछ कंफर्म करना हो मतलब external confirmation is a thing जिसकी आपको जगह जगह ज़रूरत पड़ सकती है कि आप क्या करें, किस तरह से करें। तो ये स्टैंडर्ड हम पढ़ेंगे डेटर्स के कॉन्टेक्स्ट में। किसके कॉन्टेक्स्ट में? डेटर्स के। डेटर्स के कॉन्टेक्स्ट में जो एक्सटर्नल कंफर्मेशन है वो किस तरह से हो रही होती है? तो हम कहते हैं सबसे पहले तो आप कंफर्मेशन एक्सरसाइज प्लान करें। आप ये देखें कि ये प्लान करें कंफर्मेशन को, आपको पता होना चाहिए कि आपने किस वक्त प्लान करना है ये एक्सरसाइज। आइडियली ये ईयर एंड के फ़ौरन बाद हो और ईयर एंड पे जो बैलेंसेस तो वो आप वेरीफाई करें। अगर टाइम कम है और आप इंटरम ऑडिट पर कुछ काम करने आए हैं तो आप उस वक्त भी थोड़े से कंफर्मेशन कर सकते हैं। जैसे बैंक में टाइम बड़ा कम होता है, दिसंबर में ईयर एंड होता है और जनवरी फरवरी के आसपास तो उनको अकाउंट्स मार्केट में देने होते हैं। तो फिर क्या होता है, वहाँ ऑडिटर अक्टूबर की कंफर्मेशंस कराता है और उसके बाद जब कंफर्मेशन आती हैं तो अक्टूबर से दिसंबर तक उन बैलेंसेस को खुद से पर्सनली देख लेता है कि उसमें कितना प्लस माइनस हुआ। तो सबसे पहले तो ये डिसाइड करना है कि हमने कंफर्मेशन एक्सरसाइज कब करनी है। ये अच्छा है फाइनल डेट पे, लेकिन ये कभी कभी इंटरम डेट पे हो सकता है और बाद में उसको प्लस माइनस कर सकते हैं। फिर आप डिसाइड करेंगे कि कितने कस्टमर्स हमने वेरीफाई करने हैं। फिर कंफर्मेशन मेथड आप बनाएंगे कि पॉजिटिव मेथड हो या नेगेटिव। ये पॉजिटिव और नेगेटिव क्या मेथड होता है?
Positive
पॉजिटिव ये है कि आप एग्री करो या ना करो, हमें जवाब दो, और नेगेटिव है जवाब तभी दो जब आप डिसएग्री करते हो। तो जो पॉजिटिव कंफर्मेशन है, हम कहते हैं कि इसमें कस्टमर को आप कह देते हैं कि रिप्लाई रिप्लाई करो वेदर नॉट वो एग्री करता है, और नेगेटिव में हम कहते हैं कि आपने सिर्फ तब रिप्लाई करना है जब आप डिसएग्री करते हैं। पॉजिटिव कंफर्मेशन दो तरह से हो सकती है। आप कस्टमर को लिख के बता दो कि तुमने इतने पैसे देने हैं, हाँ या ना में हमें बता दो, या कस्टमर को एक फिल इन द ब्लैंक्स लिख के वो कर दें कि जी ये खाली जगह है, इसमें लिख दो तुमने हमारे कितने पैसे देने हैं। रिलायबिलिटी के हिसाब से ये ज़्यादा अच्छा है कि आप खाली जगह छोड़ दो ताकि वो अपने अकाउंट्स लेजर देखे और एग्जैक्ट अमाउंट लिखे। लेकिन रिस्पॉन्स उसका स्लो होता है। जब उसको मेहनत करनी पड़ती है उस कागज़ को साइड पर रख देता है कि इसको बाद में कभी देखेंगे, और बाद में वो भूल जाता है और उस कागज़ के ऊपर कुछ और कागज़ हो जाते हैं। रिस्पॉन्स ज़्यादा बेहतर ये है जब आप पहले से लिख के भेजते हैं, पहले से लिखा हुआ होगा, वो कंफर्म करेंगे आपस में एक दूसरे से, हाँ भाई वो फलाना के हमने इतने पैसे देने हैं, तो कहेंगे हाँ इसके आसपास ही थे, टिक करके भेज दो। जब अमाउंट पहले से लिखी हुई होगी तो उसकी रिलायबिलिटी थोड़ी सी कम हो जाएगी, लेकिन रिस्पॉन्स बढ़ जाएगा। और अगर अमाउंट नहीं लिखी हुई होगी
लाइबिलिटी बढ़ जाएगी।
तो रिलायबिलिटी बढ़ जाएगी लेकिन रिस्पॉन्स कम हो जाएगा। तो इस टेबल में इन्होंने ये दो मसले बताए हैं कि उसका ये फ़ायदा और ये नुकसान है। फिर आप करते हैं नेगेटिव कंफर्मेशन। अगर कभी कुछ लाइंस आई के अपने पेपर में सबसे ज़्यादा दफ़ा पूछी हैं तो वो ये आखिरी चार लाइंस है। नेगेटिव कंफर्मेशन की शर्तें आई कैप को अखीर पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है। यानी मैं बड़े आराम से कह सकता हूँ कि आपके पास पेपर्स में 70 परसेंट ऐसे पेपर्स होंगे जिसमें उन्होंने ये सवाल पूछा होगा, या सिचुएशन बना के पूछा होगा, या स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा होगा। आज हम जितने भी एरियाज पढ़े हैं ना, उसमें सब्सटैंटिव प्रोसीजर के पास पेपर ऐसी कोई बड़ी साइंस नहीं है। वो कहते हैं इसके एरिया के बता दो, इस एरिया के बता दो, इस एरिया के। 520 के एक दो टेक्निकल सवाल हैं, बाकी सीधे हैं। मेनली 505 के सवाल हैं जिसमें आ, कुछ लॉजिकल डिस्कशन होती है। तो आज के पास पेपर सेशन में जो है वो अगर आपको 700 सीरीज से टाइम बच जाए, वैसे तो मतलब प्रेफरेंस ये है कि आज एक्सटर्नल कंफर्मेशन की जाए और अगर 700 सीरीज आपकी थोड़ी सी रुक गई है तो वो आगे पे डाल दी जाए, लेकिन बहरहाल जो भी आपका क्लास में माहौल बने। तो एक्सटर्नल कंफर्मेशन में नेगेटिव कंफर्मेशन कब भेजनी है? जब छोटे छोटे से बैलेंसेज हो, बहुत सारे बैलेंसेज हो, रिस्क भी ना होने के बराबर हो, आपको एक्सेप्शन का खतरा भी ना हो। एक्सेप्शन कहते हैं कि वो रिप्लाई करेंगे नहीं जी हम डिसएग्री करते हैं, and you are not aware of any other circumstance के लोग रिप्लाई नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट है, वो रिप्लाई नहीं करती, तो नेगेटिव कंफर्मेशन भेजने का मतलब है आपने मजाक किया, आपको पता है उन्होंने रिप्लाई नहीं भेजना, तो नेगेटिव भेज के आप एवं ही खुश हो रहे होंगे कि देखो रिप्लाई नहीं आया, सब ओके है। तो ये पांच शर्तें जो चार करके लिखी हुई हैं। रिस्क कम है, कंट्रोल टेस्ट हुए हुए हैं, पॉपुलेशन में लार्ज नंबर ऑफ बैलेंस हैं और स्मॉल स्मॉल बैलेंसेज हैं, एक्सेप्शन रेट काफ़ी कम है, यानी कि ये चीज़ के लोग डिसएग्री करेंगे, और auditor is not aware of any other situation जहां उसे लगे कि यहाँ पे लोग जो है वो कहेंगे कि नहीं ये इस तरह से नहीं है, लोग रिप्लाई नहीं करेंगे। तो ये अगर पांच शर्तें, पांचों की पांचों शर्तें पूरी हो रही हैं, then you are allowed कि आप नेगेटिव कंफर्मेशन भेजें। अदरवाइज नेगेटिव कंफर्मेशन के मसले ही मसले हैं, आपको रिप्लाई नहीं मिलता, आप समझते हैं सब ओके है, क्योंकि आपने कहा था एतराज़ हो तो जवाब देना, उसने इसलिए जवाब नहीं दिया कि उसका दिल नहीं था जवाब देने का।
सर लो एक्सपेक्शन का मतलब है कि हम एक्सेप्ट कर रहे हैं कि वो कम जवाब देंगे तो फिर नीचे आ रहा है
नहीं, एक्सेप्शन, एक्सेप्शन एक ऐसे जवाब को कहते हैं जिसमें कस्टमर कहे मैं एग्री नहीं करता। मैं एक ऐसी जगह जहां मुझे डाउट है कि यहां अक्सर डेटर्स कहेंगे वो एग्री नहीं करते, वहां नेगेटिव मत भेजो। जिधर मुझे लग रहा है कि चीज़ें बड़ी पॉजिटिव हैं और बड़ा कम ही चांस है कि कुछ लोग कहेंगे कि भाई मैं एग्री नहीं करता, तो वहां नेगेटिव कंफर्मेशन भेज दें। यानी कि जहां low exception rate is expected, जहां आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बड़े कम लोग कहेंगे मैं, मैं एग्री नहीं करता। आसान अल्फाज में जहां आप मिस स्टेटमेंट कम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जहाँ सिस्टम बड़ा मजबूत है, कंट्रोल्स टेस्ट हुए हुए हैं, रिस्क ना होने के बराबर है, यानी अगर बहुत ही कंफर्टेबल माहौल है तो go for negative confirmation.
Sir अगर सिनेरियो में वैल्यूज गिवन हो तो फिर एक्सेप्शन रेट की क्या वैल्यू होनी चाहिए? फिफ्टीन से बिलो के?
जी, अब अगर सिनेरियो दिया हुआ है और उसमें वो बता रहे हैं कि इस दफ़ा हमारे इतनी एक्सेप्शंस आई हैं, आपने देखा कि मतलब लास्ट टाइम हमने यहाँ पे ख़त भेजे थे और लास्ट टाइम पंद्रह परसेंट यहाँ पे एक्सेप्शंस आई थी, अब फंस गए कि पंद्रह परसेंट को लो एक्सेप्शन कहें या हाई एक्सेप्शन कहें। यहाँ पे लिखा हुआ है वेरी लो, तो वेरी लो तो बहुत ही छोटी चीज़ है, तो अगर पंद्रह परसेंट भी है तो वो वेरी लो की डेफिनेशन पर नहीं उतरता, लेकिन ये एक जजमेंटल चीज़ है, परसेंटेज तो नहीं बताई। तो अगर आप पेपर कर रहे हो तो आप कहेंगे कि जी ये तीन शर्तें पूरी हो गई, अगर हम पंद्रह परसेंट को very low exception rate consider करें तो ठीक है, फिर हमारा नेगेटिव कंफर्मेशन का फैसला सही था। ऐसे सवाल में ना जिसका एब्सोल्यूट जवाब ना हो, आप उनको कानून बता दिया करें कि आपको कानून पता है, सिर्फ ये नहीं पता कि इस वक्त ये वेरी लो है या नहीं, तो आप कहेंगे if this is considered to be very low तो मेरा ये जवाब होगा। ये बात समझ आ रही है? तो किसी खत का जवाब ना आने का मतलब नेगेटिव कंफर्मेशन में ये होता है कि सब ओके है, हालांकि हो सकता है उसका खत पहुंचा ही ना हो। तो ये इसमें मसलों मसाइल हैं। फिर आपने क्या करना है, आपने सैंपल सेलेक्ट करना है, अच्छे अच्छे डेटर्स का सैंपल सेलेक्ट करना है। अब आप ऑडिटर हैं, आप सैंपल सेलेक्ट करेंगे, आप सारे डेटर सॉर्ट करेंगे, ऊपर ऊपर के बड़े सैंपल सेलेक्ट करेंगे, 500 डेटर्स हैं, आप ऊपर के चंद सॉर्ट, सॉर्ट करेंगे तो पता लगा 20 डेटर्स में 90% कवर हो गया। तो हो सकता है आप कहें मैं 90% डेटर कवर कर रहा हूं, तो बड़े बड़े डेटर उठा के कंफर्म कर लिए। अगर क्लाइंट को पता लग गया कि आप ऐसे ही करते हैं तो वो सारे मसले छोटे डेटर्स में डालेंगे। तो आपने मिक्सिंग करनी है, बड़े डेटर्स भी उठाने, कुछ ज़ीरो वाले भी उठा लेने, जो नेगेटिव हुए हुए हैं उनमें से भी कुछ उठा लेने हैं, जिनमें मशकूक पेमेंट्स हैं, राउंड सेम सब नज़र आ रहे हैं, आपको पूरी पूरी पेमेंट्स नज़र आ रही हैं। डेटर रसीद टू रसीद चलता है, दो रसीदें हो गई, दोनों के पेमेंट इकट्ठे कर देगा। ऐसा नहीं होता कि पाँच लाख दे दे, इतना अभी काट लो, इतना एडवांस रख लो। तो जहां मशकूक बात आपको नज़र आ रही है, जहां जीरो बैलेंस है, जहां नेगेटिव बैलेंस है, उनको भी सिलेक्ट करें, ओवरड्यू बैलेंसेस को भी सिलेक्ट करें, इंडिविजुअली जो आपको कुछ मटेरियल बैलेंसेस लग रहे हैं आप उनको भी सिलेक्ट करें। सैंपल सेलेक्ट करने के बाद आपने जो है वो देखना है कि जो सैंपल मैंने उठाए हैं रिसीवेबल लेजर में उनका बैलेंस कितना आ रहा है, कंपनी के रिकॉर्ड में कितना आ रहा है। फिर ख़त में लिख देना है कि ये इतना बैलेंस है जो आपने हमें कंफर्म करना है, या हम खाली वो भी भेज सकते हैं। तो सैंपल बना के फिर ख़त लिखते हुए आपकी लफाजी बड़ी क्लियर होनी चाहिए, डेटर को पता लग जाए कि आप उससे मांग क्या रहे हैं। ऐसा ना हो कि वो ख़त पढ़े और ख़त पढ़ के के बड़ा अच्छा लिखा है, तो ख़त में बाकायदा लिखा हो कि आपने क्या पूछा है। आई कैप की इसमें एक ऑडिटिंग टेक्निकल रिलीज़ है, उसमें उन्होंने एक फॉर्मेट बताया है ख़त का। उस फॉर्मेट में बाकायदा एक जुमला आई कैप ने लिखा है। वो जुमला ये है कि इस ख़त के जवाब में हमें पैसे मत भेजिएगा।
स्पेशल जुमला है, इस ख़त के जवाब में हमें पैसे ना भेजिएगा। क्यों? क्योंकि अक्सर डेटर्स को जब ख़त मिलता है तो वो समझते हैं कि ओहो हमने कंपनी के पैसे देने थे, मांग रही है पैसे। उसमें लिखा होता है ना बताओ तुमने कितने पैसे देने हैं, तो उनको तो हो यार ये तो पैसे मांगना शुरू हो गए, वो पैसे साथ हमारा रवाना कर देते थे ऑडिटर के एड्रेस पे। तो बाकायदा आई कैप ने ख़ासतौर पे ये जुमला डलवाया कि इसमें ये जुमला लिखा होना चाहिए कि इस ख़त में हम पैसे नहीं मांग रहे, इस ख़त में हम सिर्फ बैलेंस पूछ रहे हैं। तो इसके अल्फाज बड़े क्लियर कट होने चाहिए जो यूज़र्स को समझ आ जाए कि आप उनसे क्या चीज़ रिक्वायर कर रहे हैं।
सही लेटर ऑडिटर की तरफ से जाता है कंपनी की तरफ से जाता है?
अब सवाल ये है कि ये किसकी तरफ से जाएगा? असूलन तो ये मेरी तरफ से जाना चाहिए, लेकिन मैं किसी भी एक्स वाई जी बंदे को अचानक से ख़त लिखूं और उसको कहूँ तुमने फलाना कंपनी के कितने पैसे देने हैं, वो कहेगा तुम कौन, मेरे तो ख़त को जवाब नहीं देगा। तो मजबूरी ये है कि मुझे ऑथराइज वे में भेजना है। तो मैं कंपनी वालों से कहूँगा अपना लेटर हेड पकड़ो, ये मेरे अल्फाज हैं, ये लिखो, ये मैंने डेटर सेलेक्ट किए हैं, ये वो करो और इनको ख़त भेजो। अब जब ऐसे करेंगे तो इंडिपेंडेंस आउट हो गई। तो फिर उसका तरीका ये है कि आप उन ख़त में ये लिखवाते हैं कि इसका जवाब डायरेक्टली ऑडिटर के पते पे जाना चाहिए। तो जो जवाब इनके पास पलट के आएगा हम उसको रिलायबल रिस्पॉन्स नहीं मानेंगे, हम उसी को मानेंगे जो हमारे पास किया।
सर लिखेगी मैनेजमेंट
अल्फाज हमारे होंगे, लेटर हेड उनका होगा, वो प्रिंटर उनका होगा, आ, बात हमारी होगी, कंफर्मेशन हमारे पास आएगी।
भेजेगी
मतलब वो गड्डी तू लवा दे, वो क्या गड्डी तू ले आते पेट्रोल मैं पवा देंदी उस तरह वाला चक्कर होगा। तो पैगाम आपका है लेकिन जाएगा उनके लेटर हेड से। और मज़े की बात है अल्फाज भी इस तरह के होंगे जैसे उन्होंने लिखे हैं। हमारे ऑडिटर्स आपसे ये कंफर्म करना चाहते हैं कि आपने इतने पैसे देने हैं, तो आप काइंडली इस चीज़ का जवाब हमारे ऑडिटर्स को उनके एड्रेस पे जमा करा दें, और लेटर भी उनके हाथों से जाएगा, यानी उनके प्रोसेस के थ्रू जाएगा।
और लेटर भी वही भेजेगी।
उनके हाथों से मुराद ये है कि हमारी ऑब्जर्वेशन होगी। हमने ख़त की लिफाजी उन्हें बताई, अब हम देखेंगे सब पे प्रिंट वही हुआ है। ख़त भेजने से पहले हम उनका कंटेंट देख लेंगे, ख़त को फोल्ड होते हुए देख लेंगे, ख़त को लेटर बॉक्स तक जाते हुए देख लेंगे।
सर लेकिन वो जो लिखा है confirmations are issued by auditor इसका मतलब तो ये नहीं कि ऑडिटर ही भेज रहा है।
असल में ऑडिटर की तरफ से ये ख्वाहिश है कि कंफर्मेशन इशू हो, लेकिन ऑडिटर के नाम से अगर लेटर जाएगा ना तो गड़बड़ हो जाएगी। क्योंकि देखें ये तो फिर एक्सटर्नल कंफर्मेशन है। ये आप एक बैंक को ख़त लिख दें, आप किसी भी बैंक को ख़त लिख दें, आप कहें कि यूनिलीवर के आपने जो पैसे देने हैं मुझे बता दो, मैं उनका ऑडिटर हूँ, बताएंगे नहीं बताएंगे। तो अगर यूनिलीवर बैंक को ख़त लिखे कि हमारे ऑडिटर ये पूछना चाह रहे हैं, उनको बता दें, तो इस प्रोसेस में एक प्रॉब्लम है कि हमें क्लाइंट की ऑथराइजेशन चाहिए। ये ऑडिटर की एक लिमिटेशन है, आपको कोई भी काम करने के लिए क्लाइंट की ऑथराइजेशन चाहिए। आप कहते हैं मैं अचानक से इनके रहीम यार खान वाले डिपो पे छापा मारूंगा और देखूंगा वहां पे इन्वेंट्री पड़ी है या नहीं पड़ी। आप वहां पहुंचे, गार्ड ने अंदर घुसने ही नहीं दिया।
भाई आप तो एक अननोन आदमी हो ना। अब आप जैसे ही वो कहोगे नहीं कंपनी वालों से पूछ लो, वो कहेंगे अच्छा जी आप बाहर खड़े हो, मैं पहले कंपनी से कंफर्म करता हूँ। कंपनी वालों से पूछेगा, वो कहेंगे ये कौन सा ऑडिटर आ गया। फिर वो ऑडिटर की फर्म से पूछेंगे, हाँ जी आप इस तरह से, उन्होंने कहा हाँ हमने सरप्राइज विजिट सोचा था, तो कहेंगे भाई हमें तो बता देते। तो उन्होंने कहा नहीं आपको इसलिए नहीं बताया कि फिर सरप्राइज विजिट ना रहता। तो उन्होंने कहा देखिए अब आपका ऑडिटर वहाँ पे ख्वार हो रहा है, वहाँ पे तो इस वक्त टीम मेंबर्स ही मौजूद नहीं है, आज का दिन तो हमारी छुट्टी थी, हमसे ही पूछ लेते, आपने बंदा ही रहीम यार खान भेज दिया। अब ये एक प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम ये है कि आपको कुछ बातें उन्हें बतानी पड़ेंगी और जब बताएंगे तो वो अलर्ट हो जाएंगे। तो ठीक है, इन्वेंट्री काउंटिंग वाले भी दिन तो अलर्ट होंगे, तो फिर तो प्रोसेस बेकार हो गया सारा।
वो पूरी करने का टाइम देंगे।
लेकिन सर वो अच्छी तरह तो करें।
तो इन उस दिन तो अलर्ट होना चाहिए उन्हें, तो उस दिन अगर हमारी वजह से अलर्ट हो जाएं तो फ़ायदा हमारा ही है, फाइनेंशियल अच्छे बन जाएंगे।
एफिशिएंसी।
तो इसलिए कभी-कभी उन्हें अलर्ट करना अच्छा होता है। तो ये ख़त तकरीबन जाता ऑडिटर की तरफ से है, लेकिन कागजी एतबार से, एडमिनिस्ट्रेटिव एतबार से ये मैनेजमेंट के हाथों से रवाना होता है। ऑडिटर एहतियातन बस ये इंश्योर कर लेता है कि वो कोरियर वाले तक सही तक पहुंचा या नहीं पहुंचा। कंपनी के नाम पे बिल कटता है, पैसे भी कंपनी वाले देते हैं। ऑडिटर बस ये देखता है कि मेरे पास पहुंचना चाहिए। तो ये तो अनरिलायबल हुआ ना एक्सटर्नल कंफर्मेशन।
No
reliability की पांच जनरलाइजेशन याद है, ISA 500 ने बताया।
yes sir. Yes
external internal से मजबूत होता है, ये एक्सटर्नल है।
कंट्रोल
रिटन ओरल से मजबूत होता है, ये रिटन है। ओरिजिनल फोटोकॉपी से मजबूत होता है, ये ओरिजिनल है। जो ऑडिटर खुद प्रोसीजर लगा के मालूम करे और जो उसको बताया जाए, तो ये खुद प्रोसीजर लगा के आप डायरेक्टली बाहर के बंदे से पूछ रहे हैं। पांचवी चीज़ उसमें होती है जहां स्ट्रॉन्ग कंट्रोल्स होते हैं वहां एविडेंस मजबूत होता है। तो अगर आप ये भेजते वक्त के स्ट्रॉन्ग कंट्रोल स्ट्रॉन्ग कर लें तो फिर चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। Then अब रिस्पॉन्स का टाइम आ गया। अगर क्लाइंट ने आपको स्पेसिफिकली कहा कि जी ये आ, आपने फलाना कस्टमर को नहीं भेजना, तो आपने ये पूछना है कि भाई क्यों नहीं भेजना। इसमें मैनेजमेंट का रिफ्यूज़ल है, मैनेजमेंट किसी एक आध कस्टमर से भी रिफ्यूज़ कर सकती है, ग्रुप ऑफ कस्टमर्स को भी रिफ्यूज़ कर सकती है। तो किताब थोड़ा सा आगे इस पर डिबेट करती है कि अगर मैनेजमेंट आपको रिफ्यूज़ कर दे तो आप रीजंस पूछेंगे कि भाई आप क्यों रिफ्यूज़ कर रहे हो। अगर उनकी रीज़न जस्टिफाइड है तो आप उनकी बात मान लेंगे, लेकिन बात मानने का ये मतलब नहीं है कि आप उस कस्टमर को वेरीफाई नहीं करेंगे। आप अल्टरनेट तरीके से, आपने कहा ये खत मुझे भेजने से क्यों मना किया, उन्होंने कहा ये गवर्नमेंट है जो हमारा क्लाइंट है और गवर्नमेंट कभी भी खत का जवाब नहीं देती। आपने कहा ये खत का जवाब क्यों नहीं देंगे, उन्होंने कहा पढ़ा लिखा आदमी नहीं है, कैसे जवाब देगा, उसे पढ़ना ही नहीं आता। तो हो सकता है हम वेरीफाई करें तो पता लगे कि ये एक जेन्युइन एक्सक्यूज़ था, तो फिर हम उसमें अपने अल्टरनेट प्रोसीजर लगा के उस चीज़ को वेरीफाई करने की कोशिश करेंगे कि वो चीज़ सही से हमें पता लग जाए। क्लियर? अगर मैनेजमेंट का अनरीजनेबल रिफ्यूज़ल है और आपको ऑडिट एविडेंस किसी अल्टरनेट तरीके से मिल जाए तो अच्छा है, और ना मिले तो ये स्कोप लिमिटेशन काउंट होगी। खतों के अब आना शुरू हो गए जवाब।
एक जवाब ये आ सकता है कि बैलेंस एग्री, जवाब आया मैं एग्री करता हूँ बिल्कुल इसी तरह से, आप फ़ौरन से उस कागज़ को आग लगा देंगे कि ये तो एग्री करता है, अब इसकी क्या ज़रूरत।
उसको रिकॉर्ड में रखें।
उसको कागज़ बनाएंगे क्योंकि ये भी एक एविडेंस है कि हाँ भाई एक बंदे ने कहा मैं एग्री करता हूँ। फिर कुछ ने कहा मैं एग्री नहीं करता, एक्सेप्शंस। जैसे आपको पता लगा आपने कह दिया क्लाइंट से बड़ा झूठा आदमी कोई नहीं है, उसने झूठ बताया था मुझे। क्या डिसएग्रीमेंट का हमेशा मतलब है कि झूठ? नहीं। हो सकता है कि कंपनी की तरफ फिगर गलती गलत लिखी हो, हो सकता है लेटर में आपसे फिगर गलत लिखी गई हो, हो सकता है उनसे पढ़ने में गलती हुई हो, हो सकता है उन्होंने उनसे जवाब देने में गलती हुई हो, हो सकता है टाइमिंग डिफरेंस हो। आपने 30 जून को उनको चीज़ सेल कर दी, आपने ठक से उन्हें डेबिट कर दिया, उन तक माल पहुंचा यकम जुलाई को, उन्होंने उस दिन परचेज रिकॉर्ड की, तो टाइमिंग डिफरेंस हो सकता है 30 जून पे आपका बैलेंस उनके बैलेंस है फर्क। तो हर एक्सेप्शन मिसस्टेटमेंट नहीं होती, आप एक्सेप्शन के पीछे जाएं और देखें और उसको कंफर्म करने की कोशिश करें। अगर वो मिसस्टेटमेंट है तो फिर ओपिनियन ख़राब करने की तरफ जाएं, डिपेंडिंग अपॉन मटेरियलिटी। फिर अगर जहां रिप्लाई नहीं आया, आप पीछे पड़ेंगे क्यों नहीं आया, नेगेटिव कंफर्मेशन में खुश हो जाएं और पॉजिटिव में पीछे पड़ जाएं कि भाई क्यों रिप्लाई नहीं आ रहा, कब आएगा। अगर आपको रिलायबिलिटी पे डाउट है किसी भी रिस्पॉन्स की, तो आपने एक दफ़ा देखना है कि ये किन हाथों से आ रहा है, इसका क्या सोर्स है, उसको और अल्टरनेट तरीके से वेरीफाई करना है। जब तक आपको कंफर्म ना हो, जब तक तसल्ली ना हो कि ये रिस्पॉन्स सही है, तब तक आपने आगे नहीं चलना। और अगर एक रिस्पॉन्स गलत लग रहा है तो फिर आपने देखना है कि क्या बाकी रिस्पॉन्स कितने ठीक हैं। एक रिस्पॉन्स में आपको लगा साइन दो नंबर हुआ हुआ है, तो आपको जब ये शक होगा तो आप कुछ और रिस्पॉन्सेज भी देखें कि उसके साइन के ऊपर अब आपको शक होना चाहिए या नहीं। तो अगर एक जगह भी गड़बड़ मिली तो उसकी वजह से पूरे सिस्टम पे आपका ट्रस्ट थोड़ा सा आउट हो जाता है, तो आपको रीअसेस करनी पड़ेगी अपनी जो रिस्क असेसमेंट है। सारे रिस्पॉन्सेज आ गए, अल्टरनेटिव प्रोसीजर्स लगा लिए, जो जो नहीं मिले थे उसको कंफर्म कर लिया। अब आपने एक समरी बनानी है। समरी ये बनाएंगे कि जी हम लोगों ने इतने ख़त भेजे थे, 700 ख़त भेजे थे, इनमें से 500 ने जवाब दे दिया सब ओके है, 50 अभी तक आए नहीं हैं, इतनों ने कहा था मसला है लेकिन हमने जब रिकनसाइल किया तो वो टाइमिंग डिफरेंस था, इतने असल में मसले थे। और अब अल्टीमेटली हमारे 700 के सैंपल में तकरीबन चार ऐसे डेटर्स का इतना बैलेंस ऐसा है जो गड़बड़ है। फिर आप उसको प्रोजेक्ट करके देखेंगे कि अगर 700 में से इतने का मसला है तो 7000 में से कितने का मसला हो सकता था। या यूँ समझे कि मैंने 25 लाख के डेटर से वेरिफिकेशन की और उसमें मुझे मसले नज़र आ गए एक लाख रुपए के, तो अगर मैंने एक करोड़ के डेटर्स को भेजा होता तो अकॉर्डिंगली मेरी उतनी परसेंटेज चार एक लाख के मसले होते, तो फिर मैं देखूंगा मेरी मटेरियलिटी तो नहीं हिट हो रही। तो ये एक ओवरऑल एक्सटर्नल कंफर्मेशन से रिलेटेड आपके प्रोसीजर्स होते हैं जो आप लगा रहे होते हैं। क्या ये बात समझ आ रही है? अब वही बात है कि स्टैंडर्ड के साथ नाइंसाफ़ी करने वाली बात है अगर हम उसको लेके आएँ, एक तो नमाज का भी वक्त और दूसरा फिर उसके बाद वो स्टैंडर्ड शुरू कर दिया तो आप पास पेपर से भाग जाएंगे।
कौन सा वाला?
तो फाइव ट्वेंटी एनालिटिकल प्रोसीजर्स, तो वो आ, कोई बात नहीं, हमारे पास कल का संडे का दिन तो है, कल तो आप कफन बांध के आएंगे, कल तो दूसरा सेशन ही नहीं है, कल हम ही हम हैं,
Yes. Yes.
क्लास चार बजे होगी।
कल कल सिर्फ हमारी क्लास है जी, चार बजे होगी, लेकिन ख़त्म होने का कोई टाइम डिफाइंड नहीं है।
चार बजे होगी। चार बजे।
वो जो है वो मतलब इखलाकी तौर पे मैंने कागज़ पे साढ़े सात लिख दिया था, लेकिन वो मतलब सिर्फ सिर्फ इखलाकी तौर पे लिखा था जी।
कवर क्या क्या चीज़ें करनी है? कवर क्या क्या?
कल हमने करना क्या है, कल हमारा टारगेट है रिस्क असेसमेंट और कंट्रोल्स, यानी कि जो हमारा पहले सेशन का टारगेट है वो है कंट्रोल्स, चार से छः कंट्रोल्स। कंट्रोल्स में दो चैप्टर आते हैं, इंटरनल कंट्रोल सीधा सीधा सा चैप्टर है, सिंपल सी बातें हैं। फिर एक टेस्ट ऑफ कंट्रोल वाला चैप्टर है, कंट्रोल्स पढ़ने के बाद टेस्ट ऑफ कंट्रोल, उसमें भी हम ये फलयूदर रस्फ्यूकी टाइप की साइंस करेंगे। तो ये दो चीज़ें कवर करेंगे, फिर ब्रेक होगी और ब्रेक के बाद फिर हमारा होगा risk assessment chapter number three, हमारी किताब का one of the most important chapter. तो वो हम रिस्क असेसमेंट का कवर कर रहे होंगे। और फिर जब बच जाएगा तो ये जो एक आध छोटी मोटी चीज़ बीच में मिस हो गई 520, इन सारी रिवीजन क्लासेस में अगर कोई काबिल ज़िक्र चीज़ हमने छोड़ी है तो वो 530 है, सैम्पलिंग का स्टैंडर्ड। एक 230 डॉक्यूमेंटेशन है, वो कोई ऐसी कोई बहुत बड़ी साइंस नहीं है, वो छोटी सी चीज़ है। यानी कि अगर मुझे by the end of revision class अगर कोई दुख होगा तो वो ये होगा कि सैम्पलिंग का लेक्चर बस हमारा मिस हुआ।
तो उसकी रिकॉर्डिंग होगी।
सो भी कल कर लेंगे सर।
अगर कल आप लोग मूड में हुए तो वो भी कर लेंगे।
कर लेंगे।
असल में ये आज तो आप कह रहे हैं, कल डे एंड पे आपने अपना मूड रीवैल्यूएट करना है। मैं तो बैठा हुआ हूँ, मुझे तो आप कहेंगे तो मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा होगा।
सर फ्रेशमेंट के बाद कर लेंगे।
रिफ्रेशमेंट जो आप लोग पैसे जोड़ के जो भी मतलब हमारे पास तो इधर कैंटीन ही नहीं है, हम तो इस वक्त वो क्या वो आ, हाँ मतलब वो कौन सी हालत होती है कि किससे गुजर रहे हैं वो जो लोग जो है वो बल्कि उजड़े हुए होते हैं जो कि, तो इस वक्त तो बिल्कुल ही आपको पता है कि कैंपस जगह जगह से जो है वो उसमें सुराख हुए हुए हैं।
Outsource कर लो। पर सर हमें पता है सर सरप्राइज दे देते हैं।
ये देखें, ये देखें कैंपस हमारा
सर आप सरप्राइज दे देते हैं सर।
डायरेक्ट बाहर जाने का रास्ता, मतलब इस वक्त कैंपस के ये हालात हैं। अभी हमने जगह जगह दीवारें लगानी है, बड़े सारे और काम करने, चेक करें, मतलब ये सीधा रास्ता बाहर को जाता है, तो मतलब हमें ही दरवाज़ा लगाया, यहाँ से रास्ता दे देते,
हमें भी
सर ये रिफ्रेशमेंट के टाइम
हम भी पुलिस वाले सर।
ठीक है। तो आप ये देखें कि इस तरह की गुर्बत ज़दा कैंपस जो अभी बेचारा असर नौ तश्कील से गुजर रहा है, जिसने मार्च की 27 को जाके क्लासें करनी है और हमारा टारगेट है उससे पहले हमने कैंपस को खूबसूरत करना है, जिसका फर्स्ट फ्लोर अभी तक नहीं इस्तेमाल हो पाया, पीछे वाली जगह अच्छी खासी खाली पड़ी है,
सर दुआ करें।
सर खर्च करने से बढ़ता
खर्च करने से आता है। ये अब आपने तजर्बा करना है कल।
सर हम ऑब्जर्वेशन करेंगे।
असल में बात यह है कि कल संडे है, संडे को पहले ही यहाँ पे ना सिलेक्टेड स्टाफ होगा, तो अगर आप में से कोई सपोर्ट करने को तैयार हुआ,
यस सर कर यस सर हम हाजिर हैं।
यस सर हम
ठीक है, तो फिर क्या होगा कि किसी ब्रेक में, ये जो जैसे छः बजे वाली ब्रेक होती है, इस ब्रेक में जो है वो हम फिर आप में से दो बंदों की कमेटी बना देंगे, वो जाके जहाँ से सस्ते टिक्की पैक मिलते हैं, बिस्किट के टिक्की पैक नहीं होते, तीन तीन चार चार बिस्किट होंगे तो वो हर रो में एक टिक्की पैक आ जाएगा, सारे लोग उसमें से एक एक बिस्किट निकाल लेंगे। चेक करें, मैं तो मेटीरियलिटी को और नीचे ले गया। तो खैर कल इस पर वो कर लेंगे कि अगर चाय में आप इंटरेस्टेड हैं, चाय पता नहीं यहाँ आसपास से ही इधर है, ठीक है तो अगर अगर तो आप में से कुछ लोग इंटरेस्टेड पर्सन हुए और बंदों की कमेटी बन गई तो हम उन्हें पैसे दे देंगे, लेकिन अगर उसके बाद वो कभी वापस ही ना आए।
सर बाइक की चाबी ले लेना ना पहले।
ठीक है, नहीं नहीं, कोई मसला नहीं है।
सर को मोबाइल
असल में ना हमारी फ़ील्ड में कब तक भागेगा?
यस अगले अगली
यस सर कभी कभी तो टकराएगा।
कहीं तो उसने आ जाना है। और कुछ नहीं ना तो किसी टाइम पे सात आठ साल बाद आके कहेगा, सर, मेरा पेपर पास नहीं हो रहा, मुझे लग रहा है उस दिन की आ लगी हुई है। <laughs> ए फड़ो पैसे, ए फड़ो इंटरेस्ट <laughs> दुआ कर दो मेरा पेपर निकल जाए। तो टीचर के तो पैसे वैसे ही नहीं मार सकते, ये तो जो है ना मतलब शराब मिलता है। ठीक है जी तो कल फिर कर लेते हैं, कुछ खाने पीने का भी कर लेते हैं, अगर आपको ज़्यादा इसी तरीके से पढ़ाया जा सकता है। नहीं तो फिर फिर एंड पे रखिए ना, ऐसा ना हो कि आप छः, साढ़े सवा छः बजे खा खू के गायब हो जाए।
और भी है ना और रेगुलर बैच वालों के।
चेक करें। नहीं रेगुलर बैच वालों का तो एक हाइट ही फंसी हुई है ना, वो तो मतलब फरवरी पूरा हमारे पास टाइम है ना, अट्ठाईस फरवरी तक। जब वो सीज़न ख़त्म हो जाए एडमिशन का, जब हमें ये हो कि अब कॉलेज के बच्चों को, एक कॉलेज के बच्चों को कहीं और खाना खिलाना गलत नहीं समझा जाएगा, तब हम वो कर लेंगे। अखलाकियात भी तो बीच में फंसी हुई है ना। ठीक है जी तो अपना ख्याल रखिएगा, दवाइयाँ वक्त पे लेते रहिएगा। कल इंशाअल्लाह ताला, कल ज़रा माइंड बना।